D D Kisan, बदलते भारत की शान।
अरे भाई साहब इधर आइए ना, आइए आइए। <laughs> बैठिए ना। कैसे हो आप?
हाँ, थोड़ा बीमार था, अब ठीक हूँ।
अरे क्या हुआ था?
ऐसे ही। आप कैसे हो?
हमारा क्या है, धंधा चला तो दिन होली रात दिवाली है, नहीं चला तो सब कुछ खत्म।
सभी का ऐसा ही होता है।
जी मैंने सुना है कि ये रोहित वापस आ गया है।
हाँ,
आप कुछ भी कहिए भाई साहब, उसे लौटना नहीं चाहिए था। बिना किसी के सलाह लिए वो शहर तो चला गया, लेकिन क्या टिक नहीं पाया। एक बार अगर मुझसे पूछ लेते तो वहां मैं बड़ी कंपनी में काम दिलवा देता। अब क्या हुआ?
मैं तो चाहता ही नहीं हूं कि मेरा बेटा घर और परिवार को छोड़कर कहीं बाहर जाके बसे। मैं तो खुश हूं।
अरे भाई साहब, दुनिया कितनी आगे निकल गई है और ऐसा थोड़ी ही है कि हमारा गांव बहुत उन्नति कर रहा है। यहाँ तो जीवन बस रुक सी गई है।
गांव में कुछ लोग हैं जो गांव की उन्नति को रोक रहे हैं। वे लोग चले जाए तो यहाँ भी दिन होली रात दिवाली होगी।
मुझे नहीं लगता कि इस गांव में कभी दिवाली होने वाली है। हाँ, दिवाला तो जरूर निकलने वाला है। <laughs> ठीक कहा ना भाई साहब?
मैं चलता हूँ, नहीं तो अनर्थ हो जाएगा।
बस तसल्ली हो गई।
तू फिर से शुरू हो गया यार। माफ कीजिए भाई साहब, गलती हमारी है।
मैं ये नहीं कहूँगा कि मैं पहले से सब जानता था, लेकिन जमीन से जुड़े हुए लोग जब शहर जाते हैं ना, तब गायब हो जाते हैं, नहीं तो वापस चले आते हैं।
शायद गायब होने के डर से ही मुझे शहर से भेज दिया गया। वहाँ का माहौल ही कुछ और है यार, हमारे रास नहीं आती। और वैसे तू क्या कर रहा है आजकल?
मुझे भाई के साथ दुकान चला के कुछ अनुभव हो गया और अब मैं अपनी दुकान खोल लिया। और किसने मदद की तुम्हें पता है?
किसने?
सरकार ने। हाँ, सरकार आजकल गांव के हर आदमी को एक धनराशि दे रही है, यानी कि उस धनराशि से गांव वाले अपना कुछ व्यवसाय कर सके।
तू तो साहब बन गया यार।
<laughs> साहब नहीं दोस्त, हाँ, लेकिन जिम्मेदारी संभाल सकता हूँ।
भाई क्या ये मदद मुझे भी मिल सकती है?
हाँ
क्या ये योजना मेरे लिए भी है?
हाँ, क्यों नहीं। अरे सरकार यही चाहती है कि कोई आए, कोई अपने लिए अपना व्यवसाय करे, इसलिए तो सरकार ये सब दे रही है।
भाई मैं भी तो कुछ करना चाहता हूँ, लेकिन क्या करूँ और कैसे करूँ, इसी के लिए तो मैं शहर गया था। लेकिन
अरे दोस्त सुन, ये सारी बात छोड़, बीती हुई बातें इंसान के लिए हानिकारक है। हाँ।
भाई क्या तू इसमें मेरी मदद कर सकता है?
अरे दोस्त, मैं नहीं, सरकार मदद करेगी।
ठीक है, तो फिर मैं सरकार से मदद लेने वाला हूँ।
हम्म, तो जा, जल्दी से सरकार के पास जा। All the best.
Thank you भाई।
शकुंतला, शकुंतला, एक गिलास पानी लाओ।
तबीयत ठीक हुई नहीं कि आपका बाहर निकलना शुरू हो गया।
<laughs> देखा, बेटे की आते ही मैं ठीक हो गया। इसीलिए बोलता था कि छोड़कर मत जा। अगर मैं छोड़ के चला जाता तो।
हाँ भी ना, ऐसी वैसी बातें बोलते रहते हैं। अब आ गया ना आपका बेटा।
उन दिनों हर रात सपने में बस वही आते थे और आकर बोलता था, पिताजी मैं जल्दी वापस आऊंगा। और मैं बोलता था, तू गया ही क्यों बेटा?
कुछ सपने सच होते हैं, आप उन्हें झुठला नहीं सकते।
अब की बार मैं उसे कहीं जाने नहीं दूंगा।
इसी बात का तो डर है, अगर वो जाना चाहे तो।
मैं अपने बेटे को अच्छी तरह जानता हूं, अब वो हमें छोड़कर कहीं नहीं जाएगा।
मैं भी अपने बेटे के बगैर नहीं रह सकती। एक ही तो बेटा है मेरा, वो भी अगर दूर चला गया तो कहाँ से लाऊंगी मैं दूसरा बेटा?
नहीं जाएगा भाग्यवान।
<laughs> चलिए, आपकी तबीयत ठीक हो गई, दिल को तसल्ली मिली। अब मैं अपने बेटे को कहीं दूर नहीं जाने दूंगी। अब आपको भूख नहीं लगी? चलिए खाना लगाती हूँ, आइए।
अरे कोमल, कोमल, कहीं जा रही हो? आज तो तुम बहुत अच्छी लग रही हो। उस दिन तो तुम्हारा चेहरा उतरा हुआ था, अब देखो कैसे खिल रही हो।
वैसे आज आपका चेहरा क्यों उतरा हुआ है?
मेरा चेहरा क्यों उतरेगा?
शायद क्रीम लगाने भूल गए होंगे।
मैं लड़की हूँ क्या, क्रीम ब्रीम नहीं लगाता हूँ।
और बताइए, काम कैसा चल रहा है?
मेरा तो हर समय अच्छा ही चलता है। आपने बोलो, सुना है कि सुना है कि रोहित वापस आ गया है।
क्या सुना है आपने? बाप रे, पूरे गांव में आप पूछ रहे हो रोहित वापस आ गया है क्या, रोहित वापस आ गया है क्या? अखबार पे लिख के दूं?
अखबार में लिखने वाली बात नहीं है। बड़ी बात तो तब होती जब वो लौटता नहीं और शहर में रहकर कुछ काम करता।
होनहार लोग शहर में रहे या फिर गांव में, अपनी काबिलियत से खुद की पहचान बना लेते हैं।
ठुकराए हुए लोग किसी का काबिल नहीं होता।
किसने किसको ठुकराया,
तुम्हें रोहित ने, रोहित को शहर ने।
किसने किसको ठुकराया है ये आपको जल्द ही पता चल जाएगा। मैं चलती हूँ।
<laughs> बढ़िया है।
ये कामयाबी है अन्नदाता की। ये कहानी है खेत और खलिहानों की। कैसे करें अपने पशुओं की देखभाल, जानिए गांव-गांव के किसानों का हाल। देखिए Gaon Kisan सोमवार से शुक्रवार दोपहर बारह बजकर पांच मिनट पर।
अच्छा हुआ कि रोहित वापस आ गया और घर में आपके सिवा और है ही कौन।
मेरी खुशी के बारे में तो तुम पूछो ही मत। भगवान को लाख लाख शुक्र अदा करना चाहता हूं कि उसने मेरे बेटे को घर की राह दिखाया।
मुझे पता था कि रोहित जैसा लड़का शहर में टिक नहीं पाएगा, भोला भाला लड़का जो है।
उन दिनों तो मेरी नींद ही गायब हो गई थी।
चाचा, ऐसे अगर गांव के बच्चे शहर जाने लगे तो गांव में रहेगा कौन?
ठीक ही कहा तुमने। मैं कितना डर गया था वो मैं तुमको बोल नहीं पाऊंगा।
हाँ चाचा, बहुत बुरा लगता है जब कोई आदमी सब कुछ छोड़ के चला जाता है, वापस नहीं आता। लेकिन रोहित वापस आ गया है।
हाँ।
चाचा, बातों ही बातों में एक बात बोलना चाहता हूँ।
क्या?
आजकल सरकार बदल रही है।
हाँ।
और हमारे देश को आगे बढ़ाने के लिए कुछ ना कुछ करती रहती है। हाल ही में एक नया योजना आया है, सुना है इस योजना में जो आदमी गांव में ना रहकर बाहर काम करना चाहते हैं वो लोग गांव में ही रहकर अपना
हाँ हाँ, मैंने भी सुना है।
रोजगारी निकाल पाएंगे।
हाँ, ये तो बड़ी अच्छी बात है कि अब गांव के बच्चे बाहर नहीं जाएंगे, घर में रहकर ही अपना काम करेंगे।
हाँ चाचा, ये बात अगर पूरे गांव में फैला दिया जाए तो कैसा रहेगा?
मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम जब कहो जहाँ कहो मैं तुम्हारे साथ चलने के लिए तैयार हूँ।
अरे पंकज, कहीं जा रहे हो?
हाँ बस थोड़ा काम है,
और तुम्हारा काम कैसा चल रहा है?
बस ठीक ठाक।
चलो अच्छा है। शहर के आने से बाद तुमको तो अच्छा खासा पैसा मिल रहा है, और क्या चाहिए? अच्छा, शहर के काम से याद आया है, पता है वो रोहित वापस आ रहा है।
हाँ मिला था मैं उससे।
शहर में रुक नहीं पाया तो भाग गया। <laughs>
भाग आया मतलब? आप कुछ ज्यादा नहीं बोल रहे हैं क्या?
मैं कुछ ज्यादा नहीं बोल रहा हूँ, जो बोल रहा हूँ वो सच है।
सच? आपके बारे में मैं हजार सच जानता हूँ।
क्या सच?
आप गांव के लोगों से काम देने के बहाने पैसे लेते हैं।
मैंने किसी से पैसा नहीं लिया। किससे पैसा लिया है मैंने?
पैसा लिया है कि नहीं लिया है ये आपको भी पता है और मुझको भी पता है। अगर अगली बार गांव के किसी लोगों से ठग की तो पुलिस स्टेशन ज्यादा दूर नहीं है।
तू मुझे पुलिस के नाम से डरा रहे हो?
पुलिस के नाम से डर गए क्या?
डर? मुझे डर लगेगा? मैं किसी से डरता नहीं।
तुम डर रहे हो या नहीं डर रहे हो ये तुम्हारी आंखों में दिख रहा है।
मैं थोड़ी ही डर रहा हूँ, मैं चोर हूँ?
नहीं डर रहे हो? जाओ यहां से, नहीं तो डर क्या चीज है मैं तुम्हें दिखा दूंगा।
तू मुझे धमकी दे रहे हो?
धमकी नहीं दे रहा हूं, निकलो यहां से, जाओ अभी।
मैं किसी से डरता वरता नहीं हूं।
अरे तू जाता है कि नहीं?
अरे पंकज,
ऐ सुन, अगली बार गांव के किसी लोग के साथ गद्दारी की या पैसा लिया किसी से तो तुझे मैं ऐसा हालत करूंगा, ऐसा हालत करूंगा कि खुद को पहचान नहीं पाएगा तू, समझा?
अरे पंकज, पंकज, अरे अरे भाई पंकज, गुस्सा क्यों कर रहे हो?
हट, दोस्त है।
अरे हम तो दोस्त है ना भाई, दोस्त है। मैं चलता हूँ। हाँ।
पिताजी, अभी आपकी तबीयत कैसी है?
फिलहाल अभी तो ठीक है।
पिताजी, मैं आपको एक बात बोलना भूल गया था। वो आज सियाराम चाचा आए थे।
मुझे क्यों नहीं बुलाया?
आप सो रहे थे और उन्होंने मुझे बोला कि वो मुझसे बात करना चाहते हैं।
और पिताजी, राम चाचा ने हर बात का हल निकाल दिया है।
किस बात का हल?
पिताजी, आजकल हमारी सरकार गांव के लोगों की बड़ी सहायता कर रही है।
हाँ,
अगर कोई खुद से एक काम शुरू करना चाहता है तो सरकार उसे एक धनराशि देती है ताकि वो खुद से अपना एक व्यवसाय शुरू कर सके।
सुना तो मैंने भी है, पर क्या कहा चाचा ने?
पिताजी, सुना तो सभी ने है, लेकिन करना चाहिए ये किसी को समझ में नहीं आता।
भैया, आपको पता है कोमल दीदी ने ना घर में ही फूलों की खेती की है।
अच्छा, कितना आगे बढ़ रहा है ये समाज।
मुझे पता है और मैं भी सरकार की मदद से कुछ करना चाहता हूँ। जब मैंने ये बात राम चाचा को बताई तो उन्होंने मुझे एक बहुत अच्छी सलाह दी।
क्या कहा उन्होंने?
उन्होंने मुझसे कहा कि मुझे बकरियां पालनी चाहिए।
और मैं उनके साथ खेलूंगी। <laughs>
ये तो बड़ी अच्छी बात है, पर कब ला रहे हैं ये बकरियां?
चाचा ने कहा है कि वो सब ठीक कर देंगे।
अच्छा।
हाँ।
कोमल,
जी पिताजी,
एक अच्छी खबर है, जरा यहाँ आना।
कहिए।
उस दिन मैं रोहित के घर गया था और उसे देख के लगता है कि उसे अब उसे गलती का एहसास हो गया है कि वो वहां जाके कितना गलत किया है।
जी पिताजी।
और मैंने उसे कहा कि हम जैसे सरकार की मदद से अपनी ही ज़मीन पे फूलों की बगीचा हमने चालू की है, ठीक उसी तरह से वो भी कुछ व्यवसाय शुरू कर सकता है। और उसने मुझे पूछा कि उसे क्या करना चाहिए।
तो आपने क्या बोला?
मैंने बोला कि उसे बकरियां पालनी चाहिए। हाँ, क्योंकि इसमें फायदा भी है और उसे भी अच्छा लगेगा।
ये तो बहुत अच्छी बात है पिताजी। अपना व्यवसाय शुरू करके वो अपनी रोजगारी खुद निकाल सकता है।
बिल्कुल ठीक कहा तुमने। और कुछ दिन बाद वो तुमसे शादी भी कर सकता है।
आ, पिताजी।
हम्म, तुम्हें क्या लगता है कि मुझे कुछ नहीं मालूम? हाँ, अरे मैं तुम्हारा बाप हूँ, बाप। और सुनो, कुछ दिनों बाद गांव के सभी लोगों को इकट्ठा करके हमें इस योजनाओं के बारे में उन्हें समझाना है और इस काम के लिए तुम्हें भी मेरा साथ देना होगा।
जरूर रहेंगे पिताजी।
अब खुश? देखिए, हाँ <laughs> दिखा एक बार। <laughs> पगली कहीं की।
काम कैसा चल रहा है?
मेरा तो ठीक चल रहा है दोस्त। पता है, अपने मेहनत की कमाई बहुत खुशी देती है। जितना भी पैसा कमा लो, किसी के नीचे काम करना और खुद के लिए काम करना दोनों बहुत अलग बात है।
बिल्कुल सही दोस्त। कल राम चाचा आए थे हमारे घर में।
अच्छा,
उन्होंने मुझे एक बहुत सही सलाह दी।
क्या?
उन्होंने मुझसे कहा कि मैं बकरियां पालने का व्यवसाय शुरू कर सकता हूँ।
अच्छा, ये तो बहुत अच्छी बात है। बकरियां पालना बहुत अच्छी बात है और उसके दूध से तुम व्यवसाय कर सकते हो और उनके बच्चे भी तुम बेच सकते हो और इससे बहुत ज़्यादा लाभ होगा तुम्हें।
वही सोच रहा हूँ भाई, एक बार व्यवसाय शुरू हो जाए तो थोड़ा सुकून मिलेगा।
मुझे बहुत अच्छा लगा दोस्त, और तुम अपने खुद से कमाई करने लगोगे।
बेड़ियों को तोड़ती, रूढ़ियों को छोड़ती, सशक्तिकरण को ओढ़ती महिलाएं, समाज में भरते प्राण, युवा अरमान, ग्रामीण धरती के कोने कोने में आई एक नई पहचान, पिछड़ी व्यवस्था को चीरकर देती नई उड़ान, पूर्वोत्तर में सरकारी प्रयासों के विकास की नवधारा। देखिए पहली किरण, पूर्वोत्तर की कहानियां, सोमवार से शुक्रवार दोपहर बारह बजकर तीस मिनट पर।
भाई, जब आपने बोला बेटे को बाहर भेजने में ही भलाई है, तब मुझे लगा था कि हमारा परिवार टूट जाएगा। मैं कितनी अभागन हूँ, अपने बेटे को ही समझ नहीं पाई।
पता है दीदी, मुझे पता था कि रोहित अपने घर को छोड़ के कहीं नहीं रह सकता। आपको क्या लगता था मुझे डर नहीं लगता है? मुझे भी डर लगता है जीजा जी के लिए।
हाँ, जब उनकी तबीयत खराब हो गई थी तो मैं अंदर से टूट गई थी।
आपका भी तो तबीयत खराब हो गया था, लेकिन अब जीजा जी बहुत खुश है क्योंकि उसका बेटा जो लौट के आ गया है।
हाँ, वे बोल रहे थे कि वो रोहित को यहाँ देखकर बहुत खुश है और अपनी खुशी जुबान से बयान नहीं कर सकते।
हाँ दीदी, जीजा जी के चेहरे पे जो रौनक आई हुई है उसे देखते ही पता चलता है कि जीजा जी बहुत खुश है।
हाँ भैया, भगवान करे हमारा परिवार ऐसे ही चलता रहे, हमारे बच्चे, हमारी औलाद हमेशा हमारे साथ रहे।
अब ऐसा कुछ नहीं होगा, रोहित कहीं नहीं जाएगा, क्योंकि रोहित को पता चल गया है कि परिवार क्या होता है।
अरे हाँ हाँ, मैंने ही तुम दोनों को कुछ खास बात करने के लिए यहाँ बुलाया है।
हाँ हाँ चाचा, आपने मुझे समझा दिया कि अपना खुद का व्यवसाय अपने ही गांव में कैसे कर सके।
चाचा जी, आपने मुझे जैसा समझाया था मैं बिल्कुल उसी तरह आगे बढ़ रहा हूँ।
मुझे बहुत अच्छा लगा कि रोहित ने बकरी पालने का काम शुरू किया है और मुझे यकीन है कि ये काम अच्छा ही होगा।
और नहीं तो क्या। हाँ, अरे होना ही होगा। देखो, मैं चाहता हूँ कि हमारे गांव के बच्चे कुछ ऐसा काम करें जिससे कि उनको रोजगार भी मिले और गांव से कहीं दूर भी ना जाना पड़े।
चाचा जी, पिताजी कह रहे थे कि हमें ये बात गांव वालों को भी समझाना चाहिए और जल्द से जल्द शुरू करना चाहिए। हम लोगों को एकजुट करके ये बात समझा सकते हैं।
हाँ बिल्कुल, और इस काम के लिए मुझे तुम जैसे बच्चों की बहुत जरूरत है।
<laughs>
हम दोनों आपके साथी हैं चाचा जी, है कि नहीं?
हाँ जी जी बिल्कुल,
तो फिर हम साथ साथ हैं।
<laughs> जरूर जरूर।
जरूर।
हम सभी इसलिए यहाँ पे एक साथ है कि गांव के बारे में, उन्नति के बारे में हम बात कर सके। हम सभी जानते हैं कि दुनिया कितनी आगे से बढ़ रही है और ये बात हमें मानना पड़ेगा, शायद हम थोड़ा पीछे हैं, लेकिन ऐसा क्यों है? क्या हम कदम से कदम नहीं मिला पा रहे हैं? क्यों आज भी हम कहीं काम करने के लिए लोगों के आगे झुकना पड़ता है? शायद इसलिए हम थोड़ा पीछे हैं।
चंदन ने ठीक बात बोला है, जब तक हम खुद की काबिलियत को नहीं समझ सकते तब तक हम खुद आगे नहीं बढ़ सकते। जब एक अकेला आदमी आगे बढ़ता है उसके पीछे दस आदमी जाते हैं, लेकिन मैं चाहता हूं कि हर आदमी अपने दम पर आगे बढ़े और अपने बलबूते पर कुछ करे।
और शायद यही सब सोच हमारी सरकार की है और इसलिए हमारी सरकार अपने गांव के लोगों की मदद करना चाहती है ताकि हम अपने सपने खुद पूरे कर सकें। और इसीलिए शायद हमारी सरकार ने एक ऐसा योजना निकाली है जिसके तहत सरकार हम सबको एक पर्याप्त धनराशि देती है ताकि हम उस पैसों से अपने पैरों पे खड़े हो सके।
सरकार की इस योजना ने बहुत अच्छा काम किया है और इसके मदद से बहुत सारे बच्चे अपने पैरों में खुद ही खुद खड़े हो रहे हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि घर की औलाद घर छोड़ के नहीं जा रहे हैं।
जब एक बच्चा अपना घर परिवार, माता पिता सब कुछ छोड़ के शहर जाता है, उनके अंदर बहुत सारे सपने होते हैं। ये सारे सपने पूरे हो ये ज़रूरी नहीं है। सरकार की इस योजना की वजह से वो बच्चे अपने परिवार के साथ रह के ही अपने सपने पूरे कर सकते हैं।
हम गांव वालों से विनती करते हैं कि सरकारी मदद लीजिए और अपने बच्चों को गांव में रहकर खुद कुछ करने के लिए प्रोत्साहित कीजिए और इससे इन बच्चे के साथ साथ गांव की ही तो उन्नति होगी।
और इस योजना से हम बहुत सारे व्यवसाय कर सकते हैं। उन व्यवसाय से हम अच्छी रोजगार पा सकते हैं। जैसे हम गाय बकरी भी पाल सकते हैं, दूध बेचकर, माखन बनाकर, दही बनाकर और मिठाई बनाकर भी हम बेच सकते हैं, जिससे हमारा अधिक लाभ हो सकता है।
और इसी तरह धीरे धीरे हम अपनी जगह पे अपनी कमाई से लाभ उठा सकते हैं और गांव की उन्नति कर सकते हैं।
मुझे भी ये बात बहुत देर से पता चली कि सपना अपनों के साथ रह के भी पूरा किया जा सकता है। अपनों के साथ रहने में जो शांति मिलती है वो और कहीं नहीं मिल सकती। मैं खुद एक उदाहरण हूँ। जब मैं बाहर गया था अपना सपना पूरा करने के लिए, लेकिन फिर भी मैं अपनी इच्छाओं की तरफ रुख किया और इसलिए मैं अपने सरकार को धन्यवाद करना चाहता हूँ कि उन्हीं के मदद से आज मैं अपने परिवार के साथ हूँ।
और मैं शुक्रगुजार हूं कि मेरा बेटा मेरे पास वापस चला आया।
कोमल, कहाँ जा रही हो?
जा नहीं आ रही हूँ।
कहाँ से आ रही हो?
क्यों बताओ?
क्यों नहीं जान सकता मैं?
क्यों जानना है?
अरे हक है मेरा।
किसने दिया तुम्हें ये हक?
हम्म, तुम्हारी आंखों ने।
मुझे ना फिल्मी डायलॉग एकदम पसंद नहीं है।
अरे ये फिल्मी नहीं, मेरी मन की बातें हैं। तुम्हारी आंखों पर ही तो मैं अपना दिल हार बैठा हूं और ये यही कहती है कि मेरा तुम पे हक है।
कब कहा मेरी आंखों ने?
जब भी मैं तुमको देखता हूं, जब भी तुम मेरे सपनों में आती हो, जब भी मैं तुम्हें महसूस करता हूं, यही तो कहती है तुम्हारी आंखें
क्या बोलती है मेरी आंखें?
कि रोहित मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूं।
मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ।
मैं भी।
अब मैं तुमसे प्यार नहीं करती हूँ।
अरे अभी तो बोला कि,
मैंने मैंने नहीं बोला, तुमने बोला है।
अरे अभी तुमने बोला।
अरे मैंने, तुम तुम पागल हो।
अरे अरे बोल के चली गई। अरे कोमल, कोमल यार।